हेलो एवरीवन, आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी आप लोगों के लिए, क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि हमारी ऑडियंस तो काफ़ी ज़्यादा एजुकेटेड है, लेकिन जब हम बाकी लोगों की बात करें जो crypto स्पेस से नहीं है, उनको काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें होती हैं अगर कोई crypto को लेके बात करता है। crypto के वो फ़ायदों को समझ नहीं पाते हैं, तो उनको लगता है कि बस ये सब एक स्कैम है। ओके, सो मैं वीडियो देखता हूँ अक्षत श्रीवास्तव की। अक्षत श्रीवास्तव एक काफ़ी अच्छे टीचर हैं, अगर आप फाइनेंस की साइड हो, अक्षत श्रीवास्तव का channel is a must watch. And कल ही उन्होंने वीडियो डाली जिसमें उन्होंने जियॉन वर्स की लक्ष्मी एनएफटी के बारे में बात करी थी। तो इस एनएफटी के बारे में हमने भी बात करी है। जियॉन में शिवम चुनेजा काम करते हैं, तो ही इज़ अ फ्रेंड, तो I also promote this NFT क्योंकि ये बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है, क्योंकि मैं इससे काफ़ी अच्छे से मुझे इंसाइट्स पता चलती रहती हैं, इसलिए मुझे पता है। तो अक्षत ने ये वीडियो डाली थी जिसमें 36% रिटर्न्स ऑन फिक्स डिपॉजिट की बात करी गई थी लक्ष्मी एनएफटी पे, एंड उन्होंने एक्सप्लेन किया था इस पर कि कैसे ये पूरा का पूरा वर्क करता है। लेकिन इस वीडियो के बाद उनको कम्युनिटी में काफ़ी ज़्यादा बैकलैश मिला है, एंड इनके कमेंट्स आप जाके देखोगे तो इसको काफ़ी लोगों ने पॉन्जी स्कीम बोला है, काफ़ी लोगों ने इसको मल्टी लेवल मार्केटिंग बोला है, एंड काफ़ी लोगों ने एनएफटी का स्कैम बोला है। तो यहाँ पे कॉम्प्लेक्स आर्ट कंबाइंड ये इन्होंने एक्सप्लेन करने की कोशिश करी है, लेकिन काफ़ी लोगों को समझ नहीं आता है। तो ऐसे ही चीज़ें आप लोगों के पास भी आती होंगी कि यार ये वर्ल्ड वाले जो साढ़े बारह परसेंट आपको रिटर्न्स दे रहे हैं, या फिर ये लक्ष्मी एनएफटी वाले आपको hundred and eight percent, thirty six percent, fifty percent returns दे रहे हैं, इंटरेस्ट रेट दे रहे हैं फिक्स डिपॉजिट पे, तो ये कैसे पॉसिबल हो पा रहा है? ओके, सो ये चीज़ मैं आप लोगों को एक बार दोबारा से समझाऊंगा बहुत ही प्यारे शब्दों में,
प्यार से दे रहे रख लो।
इतना आसान कर दूंगा कि आप लोग इसको अच्छे से समझ जाओगे। सबसे पहले तो क्रिप्टोपीडिया का ये आर्टिकल है, what are liquidity pools, इसको हम रेफरेंस करेंगे। तो let's get started. Okay, so this is not a financial advice video. अगर आप इसको देख के स्टेकिंग वगैरह में पार्ट लेने की कोशिश करते हैं, that is up to you, do your own research. Okay cool. तो हम आते हैं पैनकेक स्वैप पे। पैनकेक स्वैप सबको पता है एक डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज है जो कि बीएससी के ऊपर बिल्ट है। ओके, अब यहाँ पे क्या होता है, डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज में कोई एक गवर्निंग बॉडी नहीं होती है। जैसे वजीरएक्स है या बाइनेंस है या वॉल्ड है, तो उसमें एक टीम है जो काम कर रही है, जो सारा का सारा आपके एक्सचेंजेस में जितनी भी चीज़ें हो रही हैं, जो भी ट्रेड्स हो रहे हैं, उसकी एक ऑर्डर बुक मेंटेन कर रही है कि कौन कितने में ख़रीदना चाह रहा है, कितना प्राइस सेट होगा। ये सब हमारा सेंट्रलाइज एक एंटिटी लेती है। लेकिन डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज जैसे पैनकेक स्वैप, यूनिस्वैप, वन इंच, इन सब में क्या होता है कि जो लिक्विडिटी प्रोवाइडर्स होते हैं वो आम जनता होती है, एंड एक वो एक liquidity pool से प्रोवाइड की जाती है। अब ये लिक्विडिटी क्या है, कोई भी एसेट बाय या सेल करने के लिए उस एक्सचेंज में एक लिक्विडिटी होनी चाहिए। जब मार्केट में लिक्विडिटी नहीं होती थी, जब बहुत ही बेबी स्टेज में हमारे डिसेंट्रलाइज एक्सचेंजेस होते थे और ऑटो मार्केट मेकर की जो एल्गोरिदम है वो वर्क नहीं करती थी, तब क्या होता था कि मैं फॉर एग्जांपल पैनकेक स्वैप में गया और मुझे अपना बी एन बी बेचना है वन थाउजेंड डॉलर्स में। ओके, सो अब कोई इसमें वन थाउजेंड डॉलर्स में ख़रीदने के लिए रेडी तो नहीं है, राइट। तो यहाँ पे वो एक इशू आ जाएगा कि मैं वेट करता रहूँगा एंड यहाँ पे एक वो स्पिनिंग वाला जो लोडिंग एनिमेशन है वो आता रहेगा कि कोई है नहीं। या फिर मान लो मुझे बी एन बी मार्केट प्राइस पे ही बेचना है लेकिन कोई और ख़रीदने के लिए रेडी ही नहीं है मार्केट प्राइस पे भी, तो इसमें क्या होगा कि बहुत ज़्यादा डिले हो जाएगा एंड मुझे वेट करना पड़ेगा, राइट। ये एक इशू आ जाता है। अब लिक्विडिटी पूल से क्या होता है कि लिक्विडिटी प्रोवाइडर्स जो होते हैं वो अपना बी एन बी और यू एस डी टी इसमें डाल के रखते हैं कि ये है B N B U S D T and जो भी ट्रेडिंग का ऑटो ऑर्डर बुक मेंटेन हो रहा है ए एम एम एल्गोरिथम से ये होता है, वो यहाँ पे ऑटोमेटिकली एग्जीक्यूट हो जाए, राइट। तो फॉर एग्जांपल अभी अगर मैं यहाँ पे अपना बी एन बी बेचने जाता हूँ, ठीक है, if I go and try to sell my B N B, मैंने वन बी एन बी यहाँ बेचने की कोशिश करी, I click at swap, right. अब यहाँ पे लिक्विडिटी प्रोवाइडर फीस एक आ रही है 0.0025 के आसपास आ रही है, कूल। और यहाँ आप देख रहे हो प्राइस अपडेट होता जा रहा है, ठीक है। अब तो ये फीस जो आ रही है ये होती है वो लिक्विडिटी प्रोवाइडर की फ़ीस या फिर वो इंटरेस्ट जो आप अर्न करते हो लिक्विडिटी प्रोवाइड करने के लिए। ओके, सो यहाँ पे अगर हम जाएं, यहाँ पे पूल्स में जाएं तो हमें दिख रहा है कि इसमें भी आपको मिल रहा है ऑटो केक पे स्टेक करके, रफली ये बहुत चेंज होता रहता है, आई थिंक ये 68% पे आपको मिल रहा है। मतलब यहाँ पे अगर आप अपना केक टोकन स्टेक करते हो, केक को लिक्विडिटी प्रोवाइड करते हो, तो आपको 68% इंटरेस्ट रेट मिलेगा। यहाँ पे 92% है, किसी में 73 है, किसी में 10% है। ये डिपेंड करता है कि कितने लोग लिक्विडिटी प्रोवाइड करने के लिए रेडी हैं। अगर बहुत ही नया टोकन है, कम लोग लिक्विडिटी प्रोवाइड कर रहे हैं, एक्सचेंज को क-, बहुत ज़्यादा लोगों की ज़रूरत है, तो वो अपना फीस जो है वो इंक्रीज़ कर देते हैं। इससे क्या होता है कि ऑटोमेटिकली प्राइस यहाँ पे अगर बढ़ जाता है, अगर यहाँ पे इंटरेस्ट रेट मान लो 600% हो गया तो बहुत सारे लोग स्टेक करेंगे, ऑटोमेटिकली प्राइस कम हो जाएगा, राइट। एंड जब आप ट्रेड करते हो तो ये जो फीस होती है, अगर मैं यहाँ पे कोई और टोकन लेता हूँ, फॉर एग्जाम्पल मैं सेफ मून यहाँ पे लेता हूँ, मैक्स सेफ मून करके, अनेबल सेफ मून करो, और यहाँ पे जो भी करोगे, मतलब जो भी आप चीज़ कर रहे हो, आप देख रहे हो मुझे एक फ़ीस ज़रूर पड़ रही है, राइट। तो ये फ़ीस ही होती है जो कि आपको यहाँ पे एज अ रिवॉर्ड मिलता है, जो एज अ परसेंटेज रिवॉर्ड मिलता है। एंड ये फ़ीस जो बंदा स्वैप कर रहा है वो आपको पे करता है। एंड जो डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज है वो आपको यहाँ पे जो Liquidity Pools के लोग हैं उनमें इक्वली डिवाइड कर देता है। अब कम लोग होंगे तो ज़्यादा मिलेगी पर पर्सन एंड ज़्यादा लोग होंगे तो कम मिलेगी पर पर्सन, राइट। अब Liquidity Pools पे आते हैं, तो इन Liquidity Pools में आप लोग अपना crypto स्टेक करते हो, crypto पेयर्स स्टेक करते हो, एंड यहाँ पे आप फाइंड करने की कोशिश करते हो कि कौन सा ऐसा टोकन है जहाँ पे सबसे ज़्यादा मिल रही है, या फिर कौन सा ऐसा टोकन है जो सबसे ज़्यादा सेफ है। फॉर एग्जांपल अभी आपने 68 78% देखा तो आपको ये एक्सप्लेन नहीं कर पाएगा कि ये जो 108% है ये कहाँ से आया, राइट। अब ये ढूंढना काम होता है कुछ लोगों का, एंड इस एक्टिविटी को कि बेस्ट, अ, आप अपनी crypto से बेस्ट A P A P R निकाल पाएँ, उसको बोलते हैं yield farming. And yield farming के लिए आप ढूंढते रहते हो कि कहाँ पे बेस्ट मिलेगा। फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप देख रहे हो कि हमें 452% का ए पी आर मिल रहा है, कहीं पे 303% का है। तो ये ढूंढना, मैक्सिमाइज करना अपने होल्डिंग्स को, इसको बोलते हैं Yield Farming।
एंड एक और चीज़ इसमें ऐड आ जाती है कि आप अपना crypto लेंड कर सकते हो, मतलब एज अ लोन दे सकते हो किसी को। कूल तो ये सारी चीज़ें आपको हाई एपीवाई जनरेट करके देती हैं, क्योंकि एक तो Liquidity Pools में आपको फ़ीस मिलती है, राइट, एंड आपको एज अ लोन अगर आप देते हो तो भी फ़ीस मिलती है। Vauld क्या यूज़ करता है? Vauld यूज़ करता है यहाँ पे crypto lending and crypto borrowing, जो मतलब crypto borrowing and lending platform ये बन जाता है। एंड क्या होता है कि crypto में मान लो आपने किसी से 10 इथीरियम लोन लिया, आपने वहाँ पे कुछ बीटीसी, मान लो 5 बीटीसी आपने ऐसा प्रूफ रख दिया कि अगर मैंने लौटाया नहीं तो आप इसको लिक्विडेट कर देना, राइट। तो लेवरेज उन्होंने ले ली, तो अब उन्होंने पा-, अ, 10 इथीरियम लिया और उनको वहाँ पे मान लो 6% इंटरेस्ट देना पड़ रहा है, और ये 10 इथीरियम उन्होंने कहीं पे जाके लिक्विडिटी प्रोवाइड करने के लिए रख दिया जहाँ पे उनको 20%, अ, डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज दे रहा है, राइट। तो उनको 14% का फ़ायदा हो रहा है। ओके, तो ऐसे करके आपका crypto में लेंडिंग एंड बोरोविंग का यूज़ होता है मेनली। तो अगर आप अपना कोई भी एसेट गिरवी रख के अच्छा खासा इंटरेस्ट अर्न कर सकते हो, जो कि उस पे लगने वाले इंटरेस्ट से बहुत ज़्यादा है, तो आप ऐसे करके ज़्यादा से ज़्यादा लोन लेके वो रिस्क एक मैनेज कर सकते हो। इसीलिए crypto में आपको इतना अच्छा इंटरेस्ट मिल जाता है, जो काफ़ी लोग नहीं समझते हैं। I know कि it's very confusing कि ऐसा कैसे हो सकता है। इसका फ़ायदा ये हो रहा है कि आज तक आप लोगों ने केवल बैंक्स में एफडी करा है, तो बैंक्स क्या करते हैं, वो मार्केट को काफ़ी टाइट रखते हैं। आप खुले मार्केट में जाके लोन लेना वगैरह करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, हाई इंटरेस्ट रेट चार्ज करना बहुत मुश्किल हो जाता है। फॉर एग्जांपल क्रेडिट कार्ड आपको 15% चार्ज करते हैं ऐसे कर करके। तो यहाँ पे crypto क्या है, जो पावर को लोगों के हाथ में दे रहा है कि एज एन इंडिविजुअल भी आप यहाँ पे लिक्विडिटी प्रोवाइडर वगैरह बन सकते हो, एंड इसीलिए आप अपना जो इंटरेस्ट रेट है वो ऑप्टिमाइज़ कर सकते हो, मैक्सिमाइज़ कर सकते हो। एंड जो Vauld है, अ, जो लक्ष्मी एनएफटी है, ये सब लोग Yield Farming, crypto, अ, लोन देना, लोन लेना, ये सब करके मैक्सिमाइज़ करते हैं, अपना कट काटते हैं, फिर जाके जो उनका कस्टमर है उनको पकड़ाते हैं। Vauld ऑब्वियसली 12.5 से बहुत ज़्यादा परसेंट अर्न कर रहा होगा तब आपको 12.5 दे रहा है। एंड आप लोगों को बिल्कुल रिस्क फ्री है, मतलब अगर मान लो इम्परमानेंट लॉस होता है लिक्विडिटी पूल में, कुछ भी होता है, तो Vauld वो खुद बेयर करता है एंड तब जाके आपको 12.6% यहाँ पे गारंटीड रिटर्न्स दे पाता है। सिमिलरली लक्ष्मी एनएफटी Vauld के साथ पार्टनर्ड है, उन्होंने अपना अंदर का कुछ ना कुछ निकाला है, तब जाके वो उतना रिटर्न आपको दे पा रहे हैं। ओके, सो ये सब चीज़ें हो जाती हैं जो कि एज एन एनएफटी आपको वो रिटर्न दे पा रहा है, Vauld एज ए प्लेटफॉर्म आपको रिटर्न दे पा रहा है। काफ़ी लोग इसमें बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं। जैसे रेडियम है, आप 108% क्या, आप यहाँ पे देख सकते हो 300-250% है। रेडियम एक अच्छा प्लेटफॉर्म है, मैंने खुद यहाँ स्टेक करा हुआ है, तो यहाँ पे 100%, 200%, 300%, 1000% तक मैंने देखे हुए हैं यहाँ पे। मतलब जितना ज़्यादा डिमांड होता है उस हिसाब से एपीआर होता है। पर इसमें आपको इम्परमानेंट लॉस स्टडी करना पड़ता है, कौन से वाले टोकन में नहीं होगा, कौन से में होगा, ये सब जाके आपको देखना पड़ता है। तो ये सारी चीज़ें काफ़ी ज़्यादा आपके लिए वैल्यूएबल होती हैं अगर आपको नॉलेज है, ठीक है। तो काफ़ी लोगों को नहीं होता है, इसीलिए वो सीधा वॉल्ट में डाल के 12.6% अर्न कर सकते हैं या लक्ष्मी एनएफटी में डाल के अर्न कर सकते हैं। ऑब्वियसली रिस्क है यहाँ पे, ठीक है, रिस्क होता है, हर प्रोजेक्ट आपका जेन्युइन नहीं होता है, हर प्रोजेक्ट में कुछ ना कुछ इश्यूज होते हैं, सब चीज़ें होती हैं, ये सब आपको खुद स्टडी करना पड़ता है। ये आर्टिकल आप पढ़ो, Liquidity Pools क्या होते हैं, रोल क्या होता है इनका, why are they important, yield farming, liquidity pools क्या कनेक्शन होता है। कूल, आई होप ये वीडियो आपको एक अच्छा आइडिया दे पाई होगी, अच्छा ओवरव्यू दे, दे पाई होगी, क्योंकि I was very very, uh, like annoyed seeing the comments on this post कि ये क्या हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे उनको, uh, एज अ बबल बोल रहे थे एंड इसको एज अ स्कैम बोल रहे थे, जो कि ये नहीं है। एक अच्छा प्रोजेक्ट इंडिया से निकल रहा है, उस पर इतना ज़्यादा हि-, इतना ज़्यादा शेड फेंका जा रहा है। I am not personally invested, uh, equity investor नहीं हूँ मैं टोटलिटी पे, जो ज़ायन, uh, ज़ायनवर्स की पेरेंट कंपनी है, ओके, मेरे को, मेरा इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन एन एफ टीज़ एंड जो crypto स्पेस है, Yield Farming है, इस सब पे मैं काफ़ी ज़्यादा वर्क करता हूँ and I want to educate people कि इसमें ये जो सारी चीज़ें हैं, मतलब आप लोग लर्न नहीं करना चाहते हो, आप लोग बस उस पर ब्लेम करना चाहते हो, that will not how you will grow. ऐसे ग्रो अप नहीं होगा, ऐसे इकोसिस्टम चेंज नहीं होगा। So that is it for this video guys. I know थोड़ा सा रैंट वीडियो था, बट प्लीज़ लाइक कर देना अगर आपको अच्छा लगा होगा, समझ आया होगा, सब्सक्राइब कर देना। You can drop questions in the comment section and please stop throwing shade at Akshat. Uh, he did a very well versed video, अच्छी वीडियो थी, it was good video, uh, अच्छे से उन्होंने समझाया, लेकिन थोड़ा सा और डीप जा सकते थे। Okay, so that is it for this update guys. Thank you for watching. I'll see you in the next one.